Hello everyone, dear students of class 9th, I welcome you all to our learning platform Moulding Minds. Today we have English worksheet number 11. आज हमारे पास English worksheet number 11 है। तो चलिए हम इस वर्कशीट को शुरू करते हैं एक स्लोगन के साथ। And the slogan is, if you are not willing to learn, no one can help you. अगर आप सीखना ही नहीं चाहते हैं, सीखने के इच्छुक ही नहीं हैं, तो आपकी कोई मदद नहीं कर सकता, आप, आपको कोई सिखा नहीं सकता है। बट, बट लेकिन if you are determined to learn, no one can stop you. अगर आपने ठान ही लिया है सीखना, या आपको पूरे आपने निश्चय बना लिया है, आपने संकल्प ले लिया है कि मुझे सीखना ही है, तो आपको रोक भी कोई नहीं सकता है। तो इसी स्लोगन के साथ हम आज की वर्कशीट नंबर 11 को स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है हमारा Punctuation Marks. ये आपने वर्कशीट नंबर 8 में भी पढ़ा था। अगर आपको वो वर्कशीट देखनी है तो ऊपर दिए गए आई बटन पर आप क्लिक कर सकते हैं। इसमें भी आपको सिर्फ क्या करना है, आपको पहले रिवीजन बता रखी है। Dear students, you learn about the various punctuation marks in the previous worksheet, let us have a quick recall. आपको एक बार दोहरा, दोबारा से दोहरा, दोहराने के लिए इसमें बोला गया है। अब रिकॉल करें कि कहाँ कहाँ क्या क्या चीज़ें यूज होती हैं। तो फर्स्ट है यहाँ पर फुल स्टॉप। फुल स्टॉप हमेशा सेंटेंस को एंड करने के लिए, ख़त्म करने के लिए होता है। कोमा, कोमा होता है to separate items in a series. एक सीरीज होती है उसको आइटम्स को सेपरेट करने के लिए, जैसे Ram comma Shyam comma Mohan and Ravi are friends. Colon होता है टू इंट्रोड्यूस अ लिस्ट, कोई आपको लिस्ट बतानी होगी, these are my 5 friends. उसके बाद कोलन लगाएं, कोलन, कोलन लगाएंगे और फिर आप क्या लिखेंगे, अपने पांचों फ्रेंड्स के नाम लिखेंगे। अपोस्ट्रोफी होता है, इसका साइन ये रहता है to show when a letter और a number has been left out. जब जैसे मान लीजिए कोई कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म कर देते हैं या किसी को प-, का पोजीशन दिखाते हैं तो हम अपोस्ट्रोफी का यूज़ करते हैं। जैसे आप can not को लिखते हैं कांट, तो यहाँ पर एन और ओ को हम, हमने लेफ्ट आउट कर दिया, छोड़ दिया, तो हमने इसलिए अपोस्ट्रोफी का यूज़ किया। हम लिखते हैं श्याम्स कार, तो यहाँ पर हमने क्या दिखाया है, यहाँ पर हमने श्याम की कार, कार का पोजीशन किसके पास दिखाया है, श्याम के पास दिखाया है। तो यहाँ पे ऐसे आप अपोस्ट्रोफी का यूज़ करते हैं। उसके बाद सेमी कोलम, कोलन रहता है to join two independent clauses. दो इंडिपेंडेंट क्लोजेज होते हैं उनको जोड़ने के लिए। या आप बोल सकते हो कि एक सेंटेंस चल रहा है उसमें बट एटसेट्रा या एंड का पोज देने के लिए, तो ये वर्ड्स ना यूज़ करके हम सेमी कोलन का यूज़ करते हैं। जैसे आप मान लीजिए आप बोल सकते हैं I am a boy आपने बोला I am a boy, आपने फिर सेमी कोलन का यूज़ किया और आपने फिर बोल रहे हो कि I am 12 years old. तो यहाँ पर ये देखिए दोनों इंडिपेंडेंट क्लोज है, मैं एक लड़का हूँ और मैं एक बारह, मैं बारह साल का हूँ, ठीक है। लेकिन हमने इसको कनेक्ट किया है किससे, सेमी कोलन से, क्योंकि दोनों सेंटेंस दोनों बिल्कुल करेक्ट हैं, दोनों का आपस में कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन रिलेशन हमने सेमी कोलन से इसको दिखा दिया। क्वेश्चन मार्क आपको कब यूज़ करना है, जब आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं, किसी से सवाल पूछ रहे हैं, what are you doing, आप क्या कर रहे हैं, which worksheet are you doing, आप कौन सी वर्कशीट कर रहे हैं, तो लास्ट में हम Punctuation Marks जरूर यूज़ करेंगे। एक्सक्लेमेशन, विस्मयादिबोधक चिन्ह कहते हैं जब आपको कहीं फीलिंग्स, अपनी स्ट्रॉन्ग इमोशंस, कोई हैप्पी, आज जब आप हैप्पी हो, सैड हो, जब आप इसको यूज़ करते हैं आफ्टर एन एक्सक्लेमेशन। जैसे मान लीजिए Virat Kohli, uh, hits a very good six, तो आप बोलोगे what a six, कितना शानदार ये छक्का विराट कोहली ने मारा है, तो आप सरप्राइज हुए ना, तो आपने यहाँ पर एक्सक्लेमेशन का आप लास्ट में साइन जरूर यूज़ करेंगे। Punctuation Marks का आप जब यूज़ करते हैं to indicate a phrase to show that someone else has written और सेड it, जब आपको बिल्कुल कोट करना होता है उसको कि ये शब्द हम, हमने ही कहे हैं या उस पर्सन ने कहे हैं। जैसे Ram says Virat is our Indian captain, Ram ने कहा विराट हमारा भारतीय कप्तान है, तो ये दिखाने के लिए कि ये शब्द किसने कहा है, राम ने कहा है, तो हम Punctuation Marks या इसको इन्वर्टेड कोमास भी हम बोलते हैं, उनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम आज की वर्कशीट का जो सॉल्यूशन, जो एक्सरसाइज है, उसको कंप्लीट करते हैं। इसमें आप जो चीज़ ध्यान रखिए, जो Punctuation Marks हैं वो तो आपको यूज़ करने ही हैं, और जो कैपिटल लेटर्स के जो रूल्स हैं वो भी आपको यूज़ करने हैं। अगर आपने कैपिटल लेटर्स के रूल्स अभी तक नहीं पढ़े हैं तो वो भी ऊपर दिए गए बटन पर आप क्लिक कर सकते हैं, तो आप वहाँ से सीख सकते हैं। तो यहाँ पर पहले मैं आपसे पढ़ता पढ़वाता हूँ और फिर इसके, इसके आंसर भी आपको बताता हूँ, लेकिन एक बार आप खुद अटैम्प्ट करें, उस, उससे अच्छा कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पर स्टार्ट किया, Mister and Mrs Anita Sharma with their two children Mohit and Meera live in Canada. They spent a month in 2019 touring India so that the children could see their beautiful country. They visited Taj Mahal, Red Fort, Golden Temple, Jaipur. The kids were mesmerized by the beauty of Taj Mahal and they said it's incredible. When they returned to Canada, they shared their experience with their classmates. Class teachers Mr. Rita asked Mohit what he most liked about Taj Mahal. Mohit replied that he liked the craftsmanship done on the marble. अब यहाँ पर बोला गया है, क्या बोला गया, कहीं पोज नहीं है, कोई रुकना नहीं है, जैसे कोई हमने कोई एक्सप्रेशन शो करना है वो नहीं हो पाया है, तो वो सारी चीज़ें Punctuation Marks से शो होंगी। तो इसको मैं एक बार वन बाय वन बताता हूँ। देखिए, मिस्टर के बाद हम जब भी, भी हम किसी की शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं, क्या लिखते हैं, एब्रीवेशंस बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, एब्रीवेशंस, कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म लिखते हैं। तो मिस्टर का हमने एम आर लिखा, तो एम आर के बाद आएगा फुल स्टॉप। मिसेज का एम बड़ा आएगा और उसके बाद भी फुल स्टॉप आएगा। अनीता का ए बड़ा आएगा, शर्मा का एस बड़ा आएगा। With their two children Mohit का एम बड़ा आएगा, मीरा का एम बड़ा आएगा। इसमें दो चीज़ें सीखने वाली बात है। पहले तो जो हमारी एब्रीवेशन है मिस्टर और मिसेज, उसके लेटर्स कैपिटल होंगे और उसके बाद फुल स्टॉप लगेगा। दूसरा, जब हमारा फर्स्ट सेंटेंस शुरू होता है, सेंटेंस कोई भी शुरू होता है तो उसका फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होगा। और जब भी, भी हम किसी का नाम यूज़ करते हैं, चाहे उसका फर्स्ट नेम हो चाहे उसका लास्ट नेम हो, उसके पहले लेटर्स हमेशा कैपिटल होंगे, चाहे वो सेंटेंस के स्टार्टिंग में हो, चाहे सेंटेंस के हम बीच में यूज़ कर रहे हैं, चाहे सेंटेंस के हम लास्ट में यूज़ कर रहे हैं। तो हमने मोहित का एम, मीरा का एम बड़ा किया और यहाँ पर कनाडा के बाद हमारा जो सेंटेंस है वो ख़त्म हो रहा था, हम फुल स्टॉप या पीरियड जिसको बोलते हैं वो हम यहाँ पर लगाएंगे और इसको कंप्लीट करेंगे। बोलना चाहता है कि मिस्टर और Mrs Meera Anita Sharma with their two children Mohit and Meera live in Canada. वो अपने दोनों बेटों के साथ मिसेज और मिस्टर और मिस्टर अनीता शर्मा कहाँ रहते हैं, कनाडा में रहते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट सेंटेंस शुरू हो गया तो दे का टी बड़ा आ जाएगा। They spend a month in 2019 touring India. India का आई बड़ा आ जाएगा क्योंकि प्रॉपर प्रोनाउन है, नाम है किसी चीज़ का, ठीक है, किसी व्यक्ति वस्तु या जगह का नाम आता है, प्रॉपर नेम आता है, तो आप उसका फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल रखेंगे। So that their children could see their beautiful country. यहाँ पर फुल स्टॉप बिल्कुल ठीक है कि they spend a month in 2019 touring India. उन्होंने 2019 में पूरा एक महीना भारत घूमने में लगा दिया ताकि उसके जो बच्चे हैं वो अपने देश की सुंदरता को देख सकें। अगेन they का टी बढ़ाएगा। अब यहाँ पर मैं बोलता हूँ, एक बार ध्यान से देखिए, जयपुर तक है ये सेंटेंस, लास्ट में फुल स्टॉप लगेगा यहाँ पर। They visited Taj Mahal, Red Fort, Golden Temple, Jaipur. कहीं रुका नहीं रुका, लेकिन जब हमें, हम बोलते कैसे, वो गए ताजमहल गए, रेड फोर्ट गए, गोल्डन टेम्पल और जयपुर गए, उन्होंने वहाँ पर वो जाके विजिट किया। तो इसको हम शो कैसे करेंगे, इसको हम करेंगे कोमा से शो। क्या करेंगे, कोमा से शो। जब लिस्ट में हमें पोज देना हो, लिस्ट दिखानी, कहाँ कहाँ गए लिस्ट दिखानी ना हमें। They visited Taj Mahal का यहाँ पर टी बड़ा आ जाएगा, कोमा, रेड फोर्ट का आर बड़ा आ जाएगा, कोमा, गोल्डन का जी बड़ा आ जाएगा और टेम्पल का भी टी बड़ा, एंड यहाँ पर, और जयपुर से पहले आप यहाँ पर एंड का यूज़ करेंगे। The, the kids were mesmerised, mesmerised हो जाता है सम्मोहित होना, कोई चीज़ आपको ज़्यादा आकर्षित जब करती, जब आपको बहुत अच्छी लगती। By the beauty of Taj Mahal, Taj Mahal का अगेन टी बड़ा और महल यहाँ पर का भी एम बड़ा। यहाँ पर मैंने जो महल यहाँ पर था उसको मैंने क्यों नहीं बड़ा किया, क्योंकि ये इकट्ठा था, लेकिन यहाँ पर ये अलग अलग, इसलिए ताज का भी टी बड़ा, रैम का भी ये बड़ा। And they said it's incredible, और ये कहा कि इस पर विश्वास करना बिल्कुल हम विश्वास नहीं कर सकते, हमारे जो देश है उसमें इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें हैं। तो यहाँ पर अगेन it's incredible, ये एक्सप्ले-, एक्सक्लेमेशन साइन के साथ हम इसको शो करेंगे, और ये बात उन्होंने कही है इसलिए हम इसको इट्स के बाद कोट करेंगे। When they return to Canada, जब वो कनाडा से आए, they shared their experience with their classmates. जब वो कनाडा से आए तो उसके बाद उन्होंने अपने क्लासमेट्स से एक्सपीरियंस शेयर किया। अगेन यहाँ पर सेमी कोलन का यूज़ होगा कनाडा के बाद, क्योंकि यहाँ पर दो इंडिपेंडेंट जो वो हैं, लेकिन वो हमें एक सेंटेंस से ही, पूरे एक सेंटेंस में ही कनेक्ट करने हैं कि वो कनाडा से आए, आने से और उन्होंने एक्सपीरियंस शेयर करने से अपने क्लासमेट से, सहपाठियों से जो उनका एक्सपीरियंस शेयर किया, उनका कोई कनेक्शन नहीं है। मतलब कनेक्शन है लेकिन इंडिपेंडेंट क्लोज है, इसलिए हमने सेमी कोलन का यूज़ इसमें किया है। क्लास टीचर का सी बड़ा, क्योंकि सेंटेंस का पहला जो लेटर है वो हमेशा बड़ा हुआ, मिसेस का एम बड़ा, उसके बाद लगेगा कोमा, सॉरी फुल स्टॉप, और रीटा का आर बड़ा। आस्क्ड मोहित का एम बड़ा, what he most liked about Taj Mahal, Taj का टी, एम का एम और फुल स्टॉप। यहाँ पर मोहित लास्ट आ जाएगा, मोहित का एम बड़ा, कि मोहित को लगा कि जो मार्बल पर क्राफ्टमैनशिप, जो शिल्प कला जो की गई थी वो मुझे बहुत अच्छी लगी। अब आप इनके आंसर्स देख सकते हैं कुछ ऐसे। यहाँ पर आपको रीराइट करना है और ये हमारे आंसर्स हैं बिल्कुल करेक्ट फॉर्म में, जैसे आप इसको लिखना है। मिस्टर के बाद फुल स्टॉप, मिसिस का पहला लेटर, अनीता का ए, शर्मा का पहला लेटर कैपिटल, मोहित का और मीरा का फर्स्ट लेटर कैपिटल, दे का फर्स्ट लेटर कैपिटल, इंडिया का आई लेटर कैपिटल, दे का टी कैपिटल, ताज का महल का टी, फिर comma R capital, comma G capital, temple का टी, एंड आएगा, फिर बाद में फुल स्टॉप आएगा। The kids were mesmerised by the beauty of Taj का टी, महल का M, they said inverted commas या आप कोटेशन मार्क के साथ इसको कोट करेंगे और एक्सक्लेमेशन साइन के साथ इसको क्लोज करेंगे। यहाँ पर सेमी कोलन का यूज़ करेंगे दो इंडिपेंडेंट क्लोज को शो करने के लिए। क्लास का सी बड़ा, मिसिस का एम बड़ा, रीटा का आर बड़ा, मोहित का एम बड़ा, ताज और एम का एम बड़ा और मोहित का जो हमारा एम जो लेटर है वो बड़ा। ठीक है, तो यहाँ पर आप ऐसे इस वर्कशीट को कंप्लीट करेंगे। Thanks for watching this video and if you find this worksheet helpful for you then hit the like button, subscribe our channel, hit the notification bell, share with friends and keep watching and supporting our channel Moulding Mind. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सबसे अगली वीडियो में।